तो देखिए, Manoj Jarange के समर्थन में लगातार लोग भी सपोर्ट कर रहे हैं, हमारे सहयोगी जुड़ चुके हैं विनोद। विनोद, सबसे बड़ी बात यह है कि लगातार आप देख रहे हैं समर्थन मिलते जा रहा है, बैठकों का दौर शुरू हो चुका है। जानना ये चाहेंगे आगे अब क्या रणनीति होगी। देखिए, सरकार के लिए भी इतना आसान नहीं है मांगे पूरी करना।
देखिए, आपने सही कहा कि सरकार के लिए इतना आसान नहीं मांगे को, इन मांगों को पूरा करना, आरक्षण से जुड़ी जो बड़ी मांग है उसको पूरा करना। लेकिन देखिए, मैं आपको ये चित्र दिखाना चाहता हूँ। ये देखिए, Manoj Jarange पाटिल की तबीयत और ख़राब होती हुई जा रही है। यहाँ पर जैसे जैसे समय बीतता जा रहा है वैसे वैसे उनका ब्लड प्रेशर भी डॉक्टर ने बताया कि लो होते जा रहा है और इसके अलावा शुगर भी वहाँ पर कम होते जा रही है। उनकी तबीयत काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर ख़राब होती हुई नज़र आ रही है। आज शायद वो कुछ समय के लिए बात कर पाएंगे ऐसा लग रहा है। लेकिन आज जो बैठक चल रही है उस बैठक में जो शिंदे कमेटी बनाई गई थी, उस शिंदे कमेटी ने पिछले 30 से 40 दिनों में क्या अभ्यास किया, क्या क्या उनके पास, अ, जो सबूत मराठवाड़ा से उनके हाथ में लगे हैं, 100 साल 150 साल पुराने क्या सबूत है जिसमें मराठा ही कुणबी है और कुणबी ही मराठा है, ऐसे जो कुछ दावे और जो सबूत है वो आज समिति, अ, के सामने पेश होंगे। हमारे साथ देखिए ये मराठा समाज के लोग यहाँ पर मौजूद हैं जो Manoj Jarange पाटिल के समर्थन में धीरे-धीरे यहाँ पर इकट्ठा हो रहे हैं। और रोजाना ऐसी भीड़ यहाँ को, अ, पर देखने को मिलती है। मराठवाड़ा की मैं बात करूँ तो पिछले 2 से 3 दिनों से यहाँ पर, अ, उग्र आंदोलन धीरे-धीरे शुरू हो चुका है। बसेस पर तोड़फोड़ हो चुकी है। बीड़ में 2 बसेस को जलाया गया है। इसके अलावा धाराशिव और जालना में भी बसेस पर पथराव किया गया है। कुछ लोग हमारे साथ मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं। आज का छठा दिन है, क्या कहेंगे Manoj Jarange पाटिल की तबीयत खराब हो रही है, सरकार से क्या कहना चाहेंगे?
सरकार को अभी इस आंदोलन को और, अ, गंभीरता से लेने की ज़रूरत है, क्योंकि आज मरा-, Manoj Jarange जी छठवें दिन के उपोषण पर है और उनकी तबीयत अभी जैसे आपने बताया, डॉक्टर्स से हमने बात की है तो काफ़ी उनकी तबीयत में गिरावट आई है, उनका बीपी लो हुआ है, उनकी शुगर लेवल भी डाउन गई है। तो हम, मैं सरकार से ये दरखास्त करना चाहता हूँ कि इस आंदोलन को जितनी गं-, गंभीरता से वो ले सके, ले, जल्द, जल्द से जल्द ले, और मराठा का जो मांगे जो है वो समस्त मांगे इस सरकार ने, राज्य सरकार ने पूरी करनी चाहिए।
आप क्या कहेंगे?
सर, अभी जो अभी एक जरांगे पाटिल ने लाखों जरांगे पाटिल उनके आदेश पे अभी अमरण उपोषण पे कन्वर्ट हो चुके हैं। अभी हमारे जिकठान फाटे पे एक विष्णु शेळके बोल के बंदा बैठा है, उसकी सीरियस इतनी तबीयत सीरियस है तो उसको स्थानिक प्रशासन, जिला अधिकारी, तहसीलदार और वहाँ के जो, अ, जिला प्र-, आरोग्य अधिकारी कोई भी उसकी तरफ ढूंढ के देखने को तैयार नहीं है। और जो जो जरांगे पाटिल के कल के आदेश पे कि हर जगह पे जो बंदे बैठे हैं तो उन्होंने आमरण उपोषण पे कन्वर्ट होके वो जो साकड़ी पद्धत से कर रहे थे वो सब अभी आमरण उपोषण पे कन्वर्ट हो चुके हैं।
आमरण अनशन हर जगह शुरू हो चुका है। ये Manoj Jarange पाटिल की सेवा में कई दिनों से यहाँ पर मौजूद है। आप क्या कहना चाहोगे?
मैं 20 दिन से यहाँ पे आया हूँ, म-, या-, यहाँ पे मनोज जी के मराठा आरक्षण के लिए समर्थन देने के लिए।
ये सरकार अभी आपने वो एक अपना एकनाथ जी शिंदे सरकार का वो स्टेटमेंट सुना था, वायरल हुआ था। अपने को खाली कहने का है, कुछ करने का नहीं, प्रेस कॉन्फ्रेंस में बोला था। अभी वो स्टेटमेंट कब दिया था? जब वो उन्होंने तीस दिन दिए थे, तीस दिन का मोहलत मांगा था, खाली बोल के छोड़ देने का। अब फिर उसके ऊपर अपने मनोज दादा ने उन, उनको दस दिन बढ़ा के दिए, वो तीस और ये प्लस करके दस चालीस दिन हो गए। अभी छठा दिन चल रहा है अनशन को। ये सरकार गंभीरता से नहीं ले रही। ये सरकार क्या चाहती है मैं बताता आपको। ये जो मराठा है रास्ते पे आए, तोड़ फोड़ करे, और ये उस ये सरकार जो हमारे जैसे बंदे मराठा बंदे उसके ऊपर केस डाल के उसको अंदर कर दे, उसके वास्ते ये इतना हो रहा आरक्षण हमारा उसका राइट बनता हमारा, वो देना चाहिए। लेकिन ये
आप क्या कहेंगे?
और महाराष्ट्र के शिंदे साहब और फडणवीस साहब और केंद्रीय देश के पंतप्रधान नरेंद्र मोदी भाई वो आरक्षण गोर गरीब का देने चाहिए है। वो लोग बहुत परेशान होती है। Manoj Jarange पाटिल वो आरक्षण देने वाले चाहिए है। वो अपने एक मराठा और लाख मराठा वो चाहिए है।
तो देखा यहाँ पर लोग कह रहे हैं कि आरक्षण मिलना जरूरी है, सबकी यही मांग है कि आरक्षण मिलना चाहिए।
जी। हम्म।
Manoj Jarange पाटिल की जो तबीयत है वो तबीयत खराब होती जा रही है। देखिए मैं पूजा आपको बताना चाहता हूँ, जितनी ज्यादा तबीयत।
बिल्कुल विनोद, अब देखने वाली बात यह है कि चर्चाओं का दौर शुरू हो चुका है, क्या निष्कर्ष निकलेगा, आप लगातार इस खबर पर नजर बनाए रखें। फिलहाल हमारे साथ जुड़ने के लिए आपका शुक्रिया।